नमस्कान दोस्तो, मैं मुकेश, आपका फिर से स्वागत करता हूँ सुर सिंदम में दोस्तो अगर आप भी संगीत के शौकीन है, अगर आपको भी संगीत गाना या बजाना अच्छा लगता है तो आपके लिए ये वीडियो है, आप संगीत की शुरुआत कर सकते हैं और घर बैठ करके अपने आप से संगीत में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं उसके लिए मैं या कहूं सुर संगम चैनल आप लोगों को पूरी तरीके से सपोर्ट करता है, आपको साथ देता है घर बैठे, ना कोई चार्जेज है, ना कोई आपको टेंशन है, ना कोई समय की पावंदी है जब आपको समय मिले, जब आपका मूड करे, आप संगीत की शुरुआत कर सकते हैं आप सबसे पहले जाएगा YouTube पे और YouTube पे लिखिये सुर संगम हार्मोनियम लेसन लिस्ट आएगी उसमें से आप शुरुआत करिये लेसन नमबर 100, 101, 102, 103, 104, 105 यह 5-6 जो लेसन है, यह बेसिक कंसेप्ट को आपके को समझाते हैं कि संगीत में या मैं कहूं हार्मोनियम में सुरों का पैटन क्या है स्केल सेलेक्शन क्या है फिंगर्स का पैटन किस प्रकार से हम रखते हैं वो सारे कॉंसेप्ट को समझाएगा उसके बाद में फिर जब हम चीजों को समझ जाते हैं तो समझने के बाद में हमको अभ्यास किस प्रकार से करना है उसी अभ्यास को बनाए रखने के लिए लेसन नमबर वन से शुरू करिए और आप चले जाएए कम से कम डेड़ सो से उपर लेसन हैं बहुत कुछ इसके अंदर शामिल है आप देखेंगे अलंकार, थाट, राग, बहुत सारी चीजे हैं इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारे हिंदी भजन, देशी भजन, बॉलिवुड सौंग, गजल इसके अलावा बहुत सारा मटेरियल आपको अलग-अलग प्रकार की गाइडेंस इस चैनल के मध्यम से आपको घर बैठे मिलती हैं देखते हैं फिर दस दिन ब्रेक कर देते हैं, दो लेशन देखते हैं फिर पांस दिन ब्रेक कर देते हैं, फिर एक गाना निकाल के देखते हैं, ब्रेक कर देते हैं, कभी भी ये ध्यान रखिये, चाहे आप मन में ही हो, लेकिन अगर आपने संगीत की शुरुआत कर दी हैं तो continuity बहुत जरूरी है यानि नियमित्ता बहुत जरूरी है अगर आप पांस दिन अलंकार का अभ्यास करते हैं और उसके बाद में छटे दिन अगर आप रुख जाते हैं तो आप उतने ही पांस दिन पीछे आ जाते हैं इसलिए कभी भी आपको संगीत से लेकर के ऐसा हो कि मुझे सीखना है या कोई आपका यार दोस्त रिस्तेदार कोई भी हो जो चाता है कि मैं संगीत सीखूं तो आप उसको सुरसंगम चैनल का लिंक शेयर कर सकते हैं और लिंक शेयर करके उनको बता सकते हैं किस प्रकार से अलंकार, इसके अलावा इसका पैटन क्या है, ये थाट क्या होती है, स्केल क्या होता है, फिंगर्स का पैटन क्या होता है, ये सारा मसाला आपको एक ही चैनल जो सूर संगम पर मिलेगा, more than 1100 यानि कि 1100 से जादा वीडियोज मैंने बनाए हैं, उनको आप देख करके घर संगीत सीख सकते हैं, हसते रहिएगा, मुश्कुराते रहिएगा, और चैनल या वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा, इस चैनल का या प्ले लिस्ट का आप देखेंगे, मैंने आपको इसके दिस्क्रिप्शन में लिंक भी दियो होए हैं, वहां से भी आप डायरेट्ट जा सकते हैं, धन्यवाद.